नमस्कार मित्रों, welcome back to my YouTube channel medical dost में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हॉटसेप दो सौ एम जी टेबलेट के बारे में। तो इस टेबलेट का उपयोग किन किन बीमारियों में किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, उसके बारे में हम आज पूरे विस्तार से जानेंगे। तो दोस्तों ये दस टेबलेट की स्ट्रिप आपको किसी भी मेडिकल केमिस्ट पे मिल जाएगी। एम आर पी की बात की जाए तो एम आर पी एक सौ उन्नीस रुपये इस टेबलेट की एम आर पी है। और इस दवा को मार्केट करता है नेक्स्ट जेन हेल्थ केयर द्वारा मार्केट किया जाता है। और इसमें सॉल्ट मिलाया गया है cefixime दो सौ एम जी, इसमें सॉल्ट मिलाया गया है। दोस्तों ये एक एंटीबायोटिक दवा है। इस दवा का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको कान में इन्फेक्शन है, गले में इन्फेक्शन, गले में दर्द, खांसी हो गई है, Pneumonia के प्रॉब्लम है, स्किन का इन्फेक्शन, टॉन्सिल की समस्या है, यूरिन में इन्फेक्शन, Bronchitis का प्रॉब्लम, सूजाक रोग, साइनस, टाइफाइड बुखार हो गया है, श्वसन तंत्र का इन्फेक्शन है, तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है। तो अब दोस्तों जान लेते हैं डोज के बारे में। तो इस टेबलेट का डोज रहता है एक एडल्ट व्यक्ति को एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम को खाना खाने के बाद लेना है। दोस्तों इस टेबलेट को लेने के बाद कुछ साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं, जैसे कि सिर दर्द होना, मतली उल्टी, अपच, पेट में दर्द, दस्त लगना, चक्कर आना, लाल दाने निकलना। इस टेबलेट को लेने के बाद आपको ऐसे कुछ साइड इफेक्ट दिखे तो एक बार आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। दोस्तों आप पहले से किसी प्रकार की एंटीबायोटिक दवाई खा रहे हैं तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। तो दोस्तों जान लेते हैं किन किन लोगों को इस टेबलेट का उपयोग नहीं करना है। तो अगर आपको किडनी की बीमारी है, पेट में सूजन है, आंतों में सूजन है, लीवर का रोग है, हृदय रोग है या किसी भी प्रकार की ड्रग एलर्जी है तो आप इस टेबलेट का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। प्रेगनेंसी महिलाएं, स्तनपान कराने वाली महिलाएं इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। और आप अपनी मर्जी से इस दवा का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों ये एक एंटीबायोटिक दवा है, इसलिए डॉक्टर की पर्ची होना बहुत ज़रूरी है। तो आप अपनी मर्जी से इस दवा का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों अल्कोहल के साथ इस दवा का उपयोग बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों ये एक छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें। चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ। Thank you, धन्यवाद।